सातियों, गुजरात में अपने सेवाकाल के दोरां हमारी सरकार ने बच्चों और महिलाओं के स्वास्त और पोशन को सर्वोच्च प्राथ्फिक्ता दे थी चिरंजीवी योजना के तहट पब्लिक प्रावेट भागिदारी सिवनिस्टिक करके इंस्टिटूशनल डिलिवरी संस्तागत डिलिवरी को अपने एक व्यापर्ग विस्तार दिया और गुजरात में उसके बहुत अच्छे परणाम मिले अभी तक इस योजना के तहट चौदा लाग गर्पती महलाएं इस चिरंजीवी योजना का लाब ले चुकी हैं हम गुजरात के लोग हैं तो हर चीज में से कुछ जादा ही करने की सोचने वाले लोग रहते हैं दिमाग में कुछ चीजे रहती हैं मैं जब यहां था तो 108 की सेवा हमने शुरू की थी लेकिन बाद में विशय यह आया कि 108 की सेवाएं जो गाडिया पुरानी हुई उसको निकाल दिया जाए तो मैंने का ऐसा मत करो 108 की सेवा के लिए जो गाडिया है क्योंकि वो तो इमर्जंसी के लिए होती वो परफेक्ट चाहिए क्योंकि रिस्पॉंस करने की उसकी ताकत होनी चाहिए लेकिन यह जो पुरानी हो गई गाडिया है उसको तुरंद निकालने की ज़रूत नहीं है उसको हमने एक नया रूप दे दिया खिल खिला हट और हमने ताय किया कि उसकी पूरी डिजाइन बदल दी जाए उसमें साहि साहिरन की आवाज भी बड़ी मुजिकल बना दी जाए और जव माता हॉस्पिटल में डिलिवरी के बाद तीन-चार दिन के बाद अपने बच्चे को लेकर गर जा रही है तो बेचारी को आटो डिक्षा डूनना यह सारी मुशिबत रहती थी हमने कहां यह जो एक स्वाट पुरानी उसको खिल खिलार के लिए बदल दिया जाए और उस नवजात शिशु को लेकर के जब अपने घर जाती और शायरन उस प्रकार से बढ़ती है तो पूरे मौले को पता चलता है कि चलिए भाई वह बच्चा अस्पताल जब घर आ गया है पूरा मौला उसके की घर पर भी निग्रानी हो इससे बच्चों और माताओं का जीवन बचाने में विशेश रुपसे आदिवासी परिवारों के घरों में खुश्यान लाने में बहुत मदद मिली है साथियों गुजरात की चरिंजिवी और खिलखिलाट की भावना को केंद्रे में आने के बा पिछले साथ गुजरात की तीन लाग से अधिक बहनों को कवर किया गया है इन बहनों के खाते में करोर रुपे सीधे जमा किये गए ताकि वो गरभावस्ता में अपना खानपान ठीक रख सके मिशन इंदर धनुष के तहट भी गुजरात में लाखों बच्चों को टीके ल जागा है जाचु के है